विश्वे युवा काउशल दिवस पर सभी युवा साथियों को बहुत बहुत शुब कामना है दूसरी बार है जब करोणा महामारी के बीच हम ये दिवस मना रहे हैं इस वैस्विक महामारी की चुनोतियों ने वर्ल यूथ स्किल्डे की एहमियत को कई गुना बढ़ा दिया है एक और बात जो महत्वपूर्ण है वो ये कि हम इस समय अपनी आजहादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं 21 सदी में पैदा हुए आज के युवा भारत की विकास यात्रा को आजहादी के 100 वर्ष तक आगे बढ़ाने वाले हैं इसलिए नई पीड़ी के युवाओं का स्किल डेवलेप्मेंट एक राष्ट्रिय जरुरत है आत्म निर भर भारत का बहुत बड़ा आधार है बीते छे वर्षों में जो आधार बना जो नए संस्थान बने उसकी पूरी ताकत जोड़कर हमें नए सिरे से स्कील इंडिया मिशन को गति देनी ही है साथियों जब कोई समाज स्कील को महत्व देता है तो समाज की अप्स्किलिंग भी होती है उन्नती भी होती है दुनिया इस बात को बख हुई जानती भी है लेकिन भारत की सोच इससे भी दो कदम आगे की रही है हमारे पुर्वजों ने स्कील्स को महत्व देने के साथ ही उन्होंने इसे सलिप्रेट किया स्कील्स को समाज के उल्लास का हिस्सा बना दिया आप देखिए हम विजिया दस्वी को सस्त्र पुजन करते हैं अक्षय तुर्तिया को किसाम फसल की कुशी यंत्रों की पूजा करते हैं भगवान विश्व कर्मा की पूजा तो हमारे देश में हर स्कील हर सिल्प से जुड़े लोगों के लिए बहुत बड़ा परवरहा है हमारे हां सांस्त्रों में निर्देश दिया गया है विवाह दिशू यग्यशू ग्रह आराम विधायके सर्व करमसू संपुज्यो विश्व कर्मा इती सुर्तम अर्थात विवाहो ग्रह प्रवेशो या कोई और यग्यकार्या सामाजिक कार्य हो इसमें भगवान विश्व कर्मा की पूजा उनका सम्मान जरूर किया जाना चाहिए विश्व कर्मा की पूजा यानि समाज जीवन में अलग-अलग रचनात्वक कार्य करने वाले हमारे विश्व कर्माओं का सम्मान स्कील का सम्मान लकडी के कारीगर, मेटर्स का काम करने वाले, सफाई कर्मी, बगेच्चे की सुन्दरता बढ़ाने वाले माली, मिट्टी के बरतन बनाने वाले कुमार, हाथ से कपड़ा बुनने वाले बुनकर साथी ऐसे कितने ही लोग है, जीने हमारी परंपरा ने विशय सन्मान दिया है, महा भारत के भी एक स्लोक में कहा गया है विश्व कर्मा नमस्तेस्तु विश्वात्मा विश्व संभवव अर्थात जिनके कारण विश्व में सबकुछ संभव होता है उस विश्व कर्मा को नमस्कार है विश्व कर्मा को विश्व कर्मा कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि उनके काम के बिना स्किल्स के बिना समाज का अस्तित्व ही असंभव है लेकिन दुर्भाग्य से गुलामी के लंबे कालखंड में स्किल्ड डेवलप्मेंट की व्यवस्ता हमारे सोशल सिस्टिम में हमारे एजुकेशन सिस्टिम में दीरे धीरे कमजोर पड़ती गई साथियों एजुकेशन अगर हमें ये जानकारी देती हैं कि हमें क्या करना है तो स्किल हमें सिखाती हैं कि वो काम वास्त्विक स्वरूप में कैसे होगा देश का स्किल इंडिया मिशन इसी सच्चाए इसी जरुरत के साथ कदम से कदम मिलाने का अभियान है मुझे खुसी है कि प्रधान मंत्री काउशल विकास योजना के माध्यम से अब तक सवा करोड से अधिक युवाओं को ट्रेनिंग दी जा चुकी है साथियों मैं एक और वाक्य के बारे में आपको बताना चाहता हूँ एक बार स्किल डेवलप्मेंट को लेकर काम कर रहे कुछ अफसर मुझे मिले मैंने उनसे कहा कि आप इस दिशा में इतना काम कर रहे हैं क्यों आप ऐसे स्किल्स की लिस्ट बनाएगे जिनकी हम अपने जीवन में सेवाएं लेते हैं आपको हरारी होगी जब उन्होंने सरसरी नजर से लिस्टिंग की तो ऐसी 900 से जादा स्किल्स निकली जिनकी हमें अपनी आवश्यक्ताओं के लिए जरूरत होती हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं कि स्किल्स डेवलोप्मेंट का काम कितना बड़ा है आज ये जरूरी है कि लर्निंग आपकी अर्निंग के साथ ही रुके नहीं आज दुनिया में स्किल्स की इतनी डिमांड है कि जो स्किल्स होगा वही गुरो करेगा ये बात व्यक्तियों पर भी लागू होती है और देश पर भी लागू होती है दुनिया के लिए एक स्मार्ट और स्किल्न मेंट पावर सॉल्यूशन्स भारत दे सके ये हमारे नवजवानों की स्किल्लिंग स्ट्रेटरजी के मुल में होना चाहिए इसको देखते हुए ग्लोबल स्किल्ल गैप की मैपिंग जो की चीज आ रही है वो प्रसंसली के कदब है इसलिए हमारे युवाओं के लिए स्किलिंग, री स्किलिंग और अप्स्किलिंग का मिशन अनवरत चलते रहना चाहिए बड़े बड़े एक्सपर्ट्स आज अनुमाल लगा रहे हैं कि जिस तरह तेजी से टेकनोलोजी बदल रही है आने वाले तीन-चार वर्सों में बहुत बड़ी संख्या में लोगों को री स्किलिंग की जरुवत पड़ेगी इसके लिए भी हमें देश को तयार करना होगा और कोरोना काल में ही हम सबने स्किल्स और स्किल्स वर्कफोर्स की एहमियत को बहुत करिब से देखा है में सूस किया है देश कोरोना से इतनी प्रभावी लड़ाई लड़ सका तो इसमें भी हमारी स्किल्स वर्कफोर्स का बहुत बड़ा योगदान है साथियों बाबा साब आमबेड कर रहे हैं युवाओं की कमजोर वर्क की स्किलिंग पर बहुत जोर दिया था आज स्किल्ड इंडिया के जरिये देश बाबा साब के इस दुरदर्शी स्वपन को पूरा करने के लिए भरसक प्रयास कर रहा है उधान के तौर पर आदिवासी समाज के लिए देश ने गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स यानि गोल प्रोग्रेम शुरू किया है यह प्रोग्रेम पारमपारिक स्किल्ड के ख्षेत्रों जैसे कि आर्ट हो, कल्चर हो, हैंडिकाप्ट हो, टेक्स्टाइल हो इन में आदिवासी भाई बहनों की डिजिटल डिट्रेसी और स्किल्ड में मदद करेगा उन में एंट्रप्रेनेर्सी ब्यवलप करेगा इसी तरह बनधन योजना के भी आज आदिवासी समाज को नए अवसरों से जोडने का एक प्रभावी माध्यम बन रही है हमें आने वाले समय में इस तरह के अभ्यानों को और ज्यादा व्यापक बनाना है स्कील के जरिये खुद को और देश को आत्मन निर भर बनाना है इनी शुब कामराओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और देश आप साथ आपूस एफना है